सो हे गाइज वेलकम बैक टू माई योटूब चलंड आसमन फोटोक्राफी सो गाइज आज की इस वीडियो में आप लोग कुछ इस तरह का बर्थ दे स्पेसल फोटो एरिटिंग करना सिखाऊंगा जो की देखने में काफ ज़िदा अमेजिंग सा लगड़ा है आप लोग इस सब्सक्राइब से पहले आप लोग अपने फोम में प्रिक साथ अपकेसन को ऊप PP कर लिजगा और यहां से पर सायप्स पर क्लिक об어요 करके आप एक वाइट बैगरांड को एड कर लिजगा अब यहां से टूल्स ऐकौन पर क्लिक करके यहां से प्रॉबड वाले ओप्सन कर क openness इस वाले background को हम लोग add करेंगे और इसको कुछ इस परकार से zoom करके कुछ इस तरह से इसको हम proper adjust कर लेंगे और यहांसे इसको हम done कर देंगे और फिर से हम add photo वाले option पर click करेंगे और यहांसे हम एक table की png को add करेंगे इस बाले table png को हम लोग add करेंगे और इसको हम कुछ इस परकार से थोड़ा zoom करके कुछ इस तरह से इसको हम अपने according adjust कर लेंगे और यहां से side वाला option पर हम क्लिक करके थोड़ा side देंगे ताकि देखने में यह थोड़ा फ्यक्साना लगे और फिर से हम add photo वाला option पर क्लिक करके अपने photo एक cutout को हम लोग add कर लेंगे अगर आप लोग को अपने photo cutout नहीं बनाने आता है तो इसको उपर मैंने एक वीडियो और लेडी बना दिया है आप लोग वीडियो के discussion में जाके check out कर सकते हो अब हम कुछ इस परकार से अपने photo को जूम करके यहां से layer वाला option पर क्लिक करके हम इसको move down कर देंगे और कुछ इस तरह से इसको हम अपने according adjust कर लेंगे और simply हम यहां से इसको done कर देंगे अगन हम add photo वाला option पर क्लिक करेंगे और यहां से हम एक ballon की png को add करेंगे इस वाले ballon png को हम लोग add करेंगे और इसको कुछ इस परकार से थुरा जुम करके left side में हम कुछ इस तरह से इसको adjust कर लेंगे यहां की side और यहां से लेयर वाले आप्शन पर हम क्लिक करके इसको डूब्लिकेट करके राइट साइड में भी एड़ेस्ट कर लेंगे और सिंप्ली हम यहां से इसको डॉन कर देंगे हम इफेक्ट वाले आप्शन पर क्लिक करेंगे और यहां से हम बलर वाले आप्शन पर क्लिक करके इस वाले फोकल जूम वाले बलर को हम लोग एड़ करेंगे और इसके सर्कल को हम कुछ इस तरह से बीच में रखके यहां से इडिजर वाले आप्शन पर क्लिक करके कुछ इस तरह से इसको हम invert कर लेंगे और कुछ इस तरह से इसको हम zoom करके इस balloon png पर इसको हम draw करेंगे और simply हम यहां से इसको done कर देंगे अब हम draw tool वाला option पर क्लिक करके आपने photo को हम save कर लेंगे और इस वाला photo को हम lightroom application में color grading के लिए open करेंगे लाइट रूम अप्लिकेशन में फोटो अपेन हो जाने को अबसा पहले हम लोग क्या करेंगे यहां से लाइट बाला आप्शन पर क्लिक करके इसके एक्सपजल को थोरा हम increase कर लेंगे और इसके contrast को थोरा decrease कर लेंगे और थोरा highlight को भी increase कर लेंगे और इसके set को थोरा increase कर लेंगे अब यहां से हम color वाला option पर click करके इसके reference को थोरा increase कर लेंगे और यहां से हम mix tool वाला option पर click करके यहां से orange color पर click करके इसके luminous को थोड़ा increase कर लेंगे और यहां से हम yellow color पर click करके इसके hue को थोड़ा decrease कर लेंगे और red color पर click करके इसके saturation and luminous को भी increase कर लेंगे और यहां सिंप्लम इसको done कर देंगे अब हम इफेक्ट वाला अप्शन पर क्लिक करके अपने फोटो में विगनेट एंड टेक्स्टर को भी इंक्रीज कर लेंगे और यहां से sharpness वाला option पर क्लिक करके अपने photo मुतरा sharpness and details को भी increase कर लेंगे अब simply यहां से share वाला option पर क्लिक करके अपने photo को हम save to device कर लेंगे तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर दिजएगा और नेक्स्ट वीडियो की स्टोपी पर मेंचाई कमेंट जरूर किजएगा